इसमें आपको जैसे आपने टाइटल पढ़ लिया होगा रिपेर के बारे में वताने वाला वाला डीजीए की ड्रोन के बारे में डीजीए इस लीडर इन ड्रोन आपके पास है और आपने कभी अगर नया लिया है कहीं से भी तो यह बहुत प्रावलम आती है कि अगर कुछ प्रावलम आ जाती है मेजर तो उसको रिपेर कहां से करवाएं तो इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं एक ओफिशिल सोर्स और एक मनलब एड्रेस जो की डीजी आई का ओफिशियल रिपेर सेंटर है जो की इंडिया में खुल चुका है और यह डीज आई आपको विशिल्टी प्रावाइड कर रहाते हैं कि क्योंकि काफी सब्सक्राइबर की प्रावलम आ रही थी कई बार कोछ ऐसी चीज़ें होती है जो आप वो जो कैलिबरेशन वगएर से सौल नहीं होती है तो पहले अब तक ने अविलिबल नहीं था अब तक अब तक अगर इंडिया में आपके पास ट्रून है डीजेगा तो हॉंग कॉंग भीजना पड़ता था अब तक लेकिन अब आपको हॉंग कॉंग नहीं भीजना पड़ेगा और एक सब्सक्राइबर मेर थे जो मुझसे पूछ रहे थे उन्होंने भी मुझे बताया और फिर मैंने ख 11 to 7, they are open Monday to Saturday, 4 numbers provide किये गए हैं और आपको दिखा भी देता हूँ, service centers you can see, यह DJI की ही site में ने खोली हुई है, और DJI की site में आप देख सकते हैं, यह हैं, address और पूरे एशिया में, इंडिया में सिरफ एक किनों ने खोला है, जो की जैपूर के अंदर है, तो कोई भी आपको major शिकायत आती है आपके drone में, जो आप सोच रहे हैं कि maybe due to, hardware error है, यानि machine में कोई problem में, आप ड्रोन में कोई problem में major, तो आप जैपूर आ सकते हैं, इनके पास, and they will solve your problem, तो यह काफी requested question था, काफी requested email में मुझसे पूछा गया, और this is officials, तो आपके drone में कोई अगर कोई problem नहीं आएगी, और कोई major problem आती है, कोई spare part chain होने वाला है, good news for Indian drone flyers की DJI का official repair center इंडिया में आ गया है, so nothing to worry, कोई problem आती है, क्योंकि एक subscriber मेरे थे, उनका नए drone में problem आ गई है, gimbal error दिखा रहा है, तो उनको मैंने reply किया था, जो possibilities हो सकती है, और अगर आपके gimbal को लेगे कोई कुछ questions है, तो उस पर मैं एक dedicated video बनाने वाला हूँ, तो gimbal में कोई arrows आते हैं, तो उसका solution कैसे है, अगर major problem है hardware का, तब तो इनके पास ही जाना पड़ेगा, otherwise कुछ software calibration से gimbal की problem solve हो सकती है, और gimbal को कैसे रखना है, कैसे बचा कर रखना है, में इंटर रखना है, उसके अपर भी पूरा dedicated video में information होगी, तो बने रहे हमारे चैनल के साथ, अगर आप नहीं हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजिए, क्योंकि यहाँ पर हम drone से रखना है, ऐसी एची information and useful information देते रहते हैं, तो फोप आपको पसंद आएगा video, प्लीज लाइक किजिए, सब्क्राइब किजिए and share this important information, important information, because जिसके आपके drone है, यह requires some service center, जो official हो, तो वो है यह जैपुल में, थैंक्यू, जैमाता,